मैं हूँ मुबारक अली और आप देख रहे हैं Bolta Rajasthan. राजस्थान में उपचुनाव में धमाकेदार जीत और 11 नवंबर को राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सोनिया गांधी की मुलाकात के बाद अब राजस्थान में मंत्रिमंडल के पुनर्गठन की काउंटडाउन शुरू हो गया है। पंजाब और छत्तीसगढ़ में थमे राजनीतिक तूफान के बाद पार्टी अब राजस्थान में बगावती नेताओं को साधने में लग गई है और दो साल बाद होने जा रहे विधानसभा चुनावों की तैयारी के अंतर्गत अब राजनीतिक नियुक्तियों का दौर भी शुरू हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक जल्द ही राजस्थान में पूरे मंत्रिमंडल का इस्तीफा नए सिरे से इस्तीफा लेकर नए सिरे से सरकार का पुनर्गठन किया जा सकता है। आज राजस्थान में शिक्षकों का सम्मान समारोह था और उसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा का विदाई भाषण बताते हुए इस बात के संकेत दिए थे कि राजस्थान मंत्रिमंडल में बदलाव होगा और पुनर्गठन होगा। सब कुछ ठीक रहा तो इसी सप्ताह गहलोत मंत्रिमंडल में बड़ा फेरबदल देखने को मिल सकता है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पहली बार इसके साफ संकेत दिए हैं। दरअसल सचिवालय कर्मचारी संघ के शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जल्द शपथ ग्रहण समारोह की संभावना जताई। गहलोत ने कहा कि इस सुकून भरे शपथ ग्रहण समारोह का शगुन इतना शानदार होगा कि हमारी सरकार के मंत्रिमंडल का पुनर्गठन अब जल्द होगा। गहलोत ने आगे कहा कि लगता है कि आपके कारण ही नए कैबिनेट का काम रुका हुआ था। आप पहले करवा लेते तो हमारा मंत्रिमंडल पहले ही पुनर्गठित हो जाता। आप अंदाज़ा लगा लीजिए आपके सचिवालय सचिवालय कर्मचारी संघ के शगुन को मैं किस रूप में मानता हूँ, ये आप समझ जाइएगा। इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। मुझे उम्मीद है कि अब कोई देरी नहीं होगी, जल्द ही शपथ ग्रहण समारोह होगा। इससे पहले अशोक गहलोत ने 11 नवंबर को सोनिया गांधी सोनिया गांधी से मुलाकात के बाद दिल्ली में कहा था कि हाईकमान चाहेगा तब मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, थोड़ा विस्तार रखिए, थोड़ा सब्र रखिए। दिल्ली दौरे के दौरान सीएम अशोक गहलोत ने 10 नवंबर को राहुल गांधी के आवास पर प्रियंका गांधी, के सी वेणुगोपाल और राजस्थान के प्रदेश प्रभारी अजय माकन के साथ लंबी मंत्रणा की थी। गहलोत के बयान से यह साफ है कि कांग्रेस हाईकमान ने नए सिरे से कैबिनेट के गठन को मंजूरी दे दी है। हाईकमान की मंजूरी के बाद ही गहलोत ने जल्द शपथ ग्रहण समारोह होने की बात कही है। मंत्रिमंडल के विस्तार, फेरबदल और नए सिरे से गठन के मॉडल को लेकर चर्चा चल रही थी। अब गहलोत ने पुनर्गठन की बात कहकर साफ कर दिया है कि नए सिरे से गठन होगा।
शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा, राजस्व मंत्री हरीश चौधरी और स्वास्थ्य मंत्री रघु शर्मा को एक व्यक्ति एक पद के तहत मंत्री पद से हटाया जा सकता है। रघु शर्मा गुजरात के और हरीश चौधरी पंजाब के प्रभारी हैं और गोविंद सिंह डोटासरा मंत्री पद के हटने से सीएम ने इसके पहले ही संकेत दे दिए थे कि वो पीसीसी चीफ बने रहेंगे और संगठन में काम करेंगे। आज शिक्षकों के सम्मान समारोह में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा था कि वो आलाकमान को ये कह चुके हैं कि वे पीसीसी चीफ के रूप में या प्रदेश कांग्रेस संगठन के अध्यक्ष के रूप में काम करना चाहेंगे, लिहाजा वे शिक्षा मंत्री के दायित्व से मुक्ति पाना चाहते हैं। तो राजस्थान के लिए बड़ी खबर है, राजस्थान में जल्द नया मंत्रिमंडल देखने को मिल सकता है। बोलता राजस्थान के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे बोलता राजस्थान। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बोलता राजस्थान से जुड़ने के लिए एक बार फिर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।